हेलो दोस्तों सरोजय केडमी चैनल में आप सभी का स्वागत है आज में लेकिया हूँ दूद और चाय पत्ती का पानी बोईल करके इस चाय को कैसे बनाया जाए वो तरीका तो चलिए इस डिफरेंट तरीके को अपन देख लेते हैं गेस ओन करके एक बर्तन लेंगे जिसमें आप चाय बनाते हो वो ले लीजेगा और इसमें डालेंगे हाफ कप पानी में एड करेंगे चाय पत्ती दूद इस टाइम आपको विल्कुल भी एड नहीं करना है मैंने हाफ थी स्पून इसमें चाय पत्ती एड की है एक टेबल स्पून इसमें सक्कर डालेंगे अगर माल लीजे आपके पास इस तरीका कप है छोटा कप है मैं इस वाले कपके अकोडिंग मेजिर्मेंट बता रही हूँ अगर आपके पास इस तरीके वाला कप है तो इसके अकोडिंग आप टी स्पून लीजेगा मैं इसके अकोडिंग आपको टेबली स्पून बता रहे हूँ तो इसके अकोडिंग आपको टी स्पून लेनी है दूसरी तरफ एक तरफ देख लीजे अपने वो चाय पत्य वाला कर लिया है दूसरी तरफ में कर रही हूँ दूद गरम आप गाई, भैंस, किसी का भी दूद ले सकते हो जो आपके पास अवेलिवर हो मैं यह आप दूद ली हूँ एक कप, एक कप से भी हाफ कप क्योंकि अपने हाफ कप पाने लिया है तो हाफ कप दूद लेंगे देकि मैं सारे दूद को एक बार उबाल रही हूँ किस वज़े से, क्योंकि इसमें जो किरिम है इसके जाग है वो निकल जाए इतनी देर में हमारे वो बारी चाय बोईल हो जाएगी कि तब तक अपना दूद भी गरम हो जाएगा यह देकिए जाज होने लगे है न अपनी चाय यह जैसे उबलेगी इसमें डालेंगे अद्रक का टुकड़ा वारी क्रेस कर लेना और इलाइची भी और आप चाहो तो लोंग सड़ी का टायम है तो लोंग काली मीड्स यह मसाल हार फ्लेम कर देते हूं जिसे यह जल्दे से बोईल हो जाएगा दूद जो बोईल हो चुका है इसकी यह उपर उपर वाली अपन मलाई लेंगे यह दिकरे आए जाक वो और दूद भी ऐसे फकड़ कर एक कप में पहले ट्रांस्पर कर लेते हैं दूद इतना ही दूद लग अब जो यह चाय का पानी है इसको छान लेंगे यह डार कलर का होना चाहिए जाल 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 इसमें डाल देंगे मुझे थोड़ी से मलाई कम पसंद है तो मैंने इसमें थोड़ी से कम मलाई डाली है अगर आपको ज्यादा पसंद हो तो ज्यादा भी ले सकते हो यह देखिया हमारी चाय बनकर त्यार हो चुकी है मिलते हूं मैं सरो सरमा एक ऐसी नई रेस्पी और एक नए टेस्ट के साथ कुछ लोग ऐसे बनाते हैं जैसे पहले चाय पत्ती कर लेंगे फिर बाद में दूद एड़ करेंगे तो मैंने आज वो तरीका बता है कि पहले चाय पत्ती का पानी जो है वो गरम कर लिया है फिर दूद एड़ किया है तो कैसी लगी आपको यह कमेंट बॉक्स में कमेंट क करके जरूर बताईएगा